बैटिंग ने मुझे बहुत निराश किया है क्योंकि बोलिंग की तो हम तारीफ करते हुए नहीं ठक रहे दो टेस्ट मैचेज, चार पारिया, चारों पारियों में 10-10 विकेट चटका है भारतिये गेंदबाजों ने और केप टाउन की दूसरी पारिय की बात करें तो वहां तो 10 में से 9 विकेट भारतिये तेस गेंदबाजों ने चटका है पाएंगे कि 46 बनाए तो सही लेकिन ना अपने काम आए ना टीम के उतने काम आप आए बाकी तो किसी को स्टार्ट ही नहीं मिल पा रही चेते शुर पुजारा दोनों पारियों में रन आउट हो गए पहले भारतिये बल्ले बाज बने भारतिये टेस्क्रिकेट के इतिहास में जो दोनों पारियों में रन आउट हुए और पुजारा से आप ऐसी एरर अफ जज्जमेंट वो भी दो बार कभी उमीद नहीं रखते तो वहाँ पे पीछे की तरफ भारत खिच गया दूसरी पारी में तो खैर जो गेन मुरली विजे को पड़ी वो खेल नहीं सकते थे विराट को भी दूसरी इनिंग में गेन बहुत कमाल की थी रोही चरवान थोड़ा सा अच्छा जरूर किया दूसरी पारी में लेकिन तब तक मैट जो था या उसका कहन नतीजा अपचारिकता ही हो चुका था तो भारतिय बैटिंग फेलियर जरूर भारतिय टीम को थोड़ा सा कचोट रही होगी कि यह एक मौका था जो हाथ से छिटक गया